हेलो इन्वेस्टर्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल STOCK BAJAR में। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के सीधे वीडियो के टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो आज का वीडियो होने वाला है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के बारे में, जो कि इंडिया की एक जानी मानी कंपनी है। तो जैसे कि हम सभी जानते हैं, रिलायंस अपना बिजनेस लगातार एक्सपांड करने के बारे में एंड कई कंपनीज का एक्विजिशन करने के लिए जानी जाती है। तो आज की न्यूज़ भी रिलायंस के एक नए एक्विजिशन के बारे में होने वाली है, लेकिन वो न्यूज़ जाने उससे पहले हम जान लेते हैं शेयर का आज का परफॉर्मेंस क्या रहा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, शेयर आज लगातार हमें ऊपर ही चलता हुआ नज़र आया है। एंड अगर हम बात करें आज के प्राइस सेक्शन की, तो वो 2633 के प्रीवियस क्लोज के सामने आज वहीं पे ओपन हुआ था छब्बीस सौ चौंतीस रुपये पे। एंड अगर हाई की बात करें तो वो काफ़ी ऊपर सत्ताईस सौ बत्तीस का लगा चुका है। एंड लो की बात करें तो वो अपने ओपन पे ही रहा है, यानी कि जब जहाँ पे ये ओपन हुआ था वहीं वहीं इसका लो रहा है। तो, तो वहीं क्लोजिंग पे ये सत्ताईस सौ अट्ठाईस रुपये पे क्लोजिंग दिया है, यानी कि आज ये तकरीबन हमें साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है। तो काफ़ी अच्छा मोमेंट आज हमें शेयर में देखने को मिला था। तो आइए अब जान लेते हैं उस न्यूज़ के बारे में। तो जैसे कि हमने बात की, Reliance business expansion and acquisition के लिए जानी जाती है। तो, तो रिसेंट में ही अगर बात करें तो रिलायंस ने milk basket, haptic, urban ladder इन सभी में अपने पैसे लगाए हुए हैं, इन सभी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर अपना एक्विजिशन किया हुआ है। तो एक और एक्विजिशन रिलायंस के सामने आ रहा है। तो, तो वो अगर बात करें तो वो है lido learning ऐप, यानी कि lido learning जो है वो अब रिलायंस इसमें एक्विजिशन कर सकती है या फिर इसमें अपना फंड रोक सकती है। तो पहले अगर lido learning की बात करें तो ये 2019 में स्टार्ट हुई थी, जो कि इन इसको बायजूस के एक्स एम्प्लॉय साहिल सेठ ने स्टार्ट किया था। एंड बात करें अगर इसकी तो सितंबर 2021 में रोनी स्क्रूवाला की ओर से इसमें 10 मिलियन डॉलर लगाए गए थे। एंड इस साल जनवरी में lido learning ने लगभग 1200 अपने एम्प्लॉयज़ को रजिस्ट्रेशन लेटर दे दिए थे एंड वहाँ से ये न्यूज़ में आई थी। तो लास्ट वीक के एक रिपोर्ट की माने तो जो एम्प्लॉय को निकाला गया था उनमें से कई एम्प्लॉयज़ की तो लास्ट मंथ की सैलरी भी अभी कंपनी ने नहीं दी है, यानी कि कंपनी, कंपनी का बिजनेस इतनी अच्छी तरीके से नहीं चल रहा है, इस, इसकी वजह से एम्प्लॉय को सैलरी भी नहीं मिल पा रही है। तो ये जो एम्प्लॉयज़ को निकाला गया उसके बाद से लगातार सेठ यानी कि इनके जो फाउंडर है वो नए इन्वेस्टर को या फिर इक्विजिशन के लिए किसी कंपनी को ढूंढ रहे हैं एंड वो कंपनी के एसेट है उसको बेच के एम्प्लॉयज़ की सैलरी पे करना चाहते हैं। तो इसी इक्विजिशन के लिए अब रिलायंस आगे आता हुआ नज़र आ सकता है। एंड कंपनी की माने तो कंपनी ने कहा है कि हम कंपनी के साथ फाइनल स्टेज में है इक्विजिशन के एंड हमारी काफ़ी बात आगे हो चुकी है। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि कौन सी कंपनी इसमें फंडिंग करने वाली है।
तो यानी कि ये न्यूज़ सच होती है एंड रिलायंस इसमें फंड डालती है या फिर इस कंपनी का पूरा का पूरा एक्विजिशन कर लेती है, तो रिलायंस का अब लर्निंग में भी अपना बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा एंड रिलायंस का बिजनेस एक्सपेंशन काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ेगा। तो यानी कि रिलायंस अब नए बिजनेस में कदम रखने जा रही है, जो कि lido learning ऐप के एक्विजिशन के बाद स्टार्ट होगा। तो अभी ये न्यूज़ कंफर्म तो नहीं है, लेकिन मार्केट में ऐसी बातें चल रही है कि रिलायंस इसमें एक्विजिशन या फिर फंड डालेगी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि इससे कंपनी का बिजनेस और भी आगे बढ़ने वाला है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप रिलायंस इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्टेड हो या नहीं। तो, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड साथ ही अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें।